विश्व के सभी मेरे साथियों को राजरतन अम्बेटकर के ओर से जैभीम नमबुद्धा है दा अंटोल्ड अम्बेटकर के तीसरे भाग में आप सभी लोगों का स्वागत है डॉक्र बाबा साब अम्बेटकर जब अपनी पढ़ाई करने के लिए लंडन गए लंडन स्कूल अफ इकनोमिक्स में जब बाबा साब पढ़ाई कर रहे थे तब बाबा साब जिस घर में एज पेइंगेस्ट रहा करते थे उस घर के बारे में आपको कुछ अंटोल्ड बाते बताना चाहता हूँ बाबा साब जिस घर में एस पेंगेस रहा करते थे उस घर के एग्रिमेंट के साथ साथ उस घर मालकिन ने बाबा साब को रोज का सुबह का नास्टा भी देना है ऐसा करार उस एग्रिमेंट में था लेकिन उस घर की मालकिन इतनी दुस्ट थी कि वो बाबा साब को हफते में या दो हफते में एक बार नास्टा दिया करती थी और वो भी ब्रेड के कुछ तुकड़े बाबा साब का एक दोस्त वहाँ पर था बाबा साब के उस दोस्त ने बाबा साब को कुछ पापड दिये थे तो बाबा साब उस पापड के तुकड़ों को खाकर गुजरा किया करते थे जब मैं लंडन के उस घर से हम जब लंडन स्कूल अफ इकोनोमिक्स में गए वो ट्रेन पकड़के हमको पंदरा मिनिट लगे थे और वहां से ग्रेजीन चल कर गए बाबा साब इतना डिस्टंस का इतने दूरी को पैदल पार किया करते थे ताकि बाबा साब का जो पैसा है वो ट्रेन के भड़े में खर्चना हो बाबा साब इतने ट्रैंगल में पूरे दिन भर में वो पैदल उस लंडन स्कूल अफ इकोनोमिक्स और ग्रेजीन में जाया करते थे इन हालातों में जब बाबा साब के पास ही पैसे नहीं है ऐसे हालातों में बाबा साब का दूसरा बेटा गंगाधर बिमार पड़े गया मातारमाई मुंबई में उसका देखभाल कर रही थी लेकिन जब मातारमाई को लगया कि अब ये बच नहीं सकता है और इसके दवाई के लिए पैसे नहीं है तब माता रमाई ने बाबा साहब को टेलिग्राम किया बाबा साहब को टेलिग्राम किया और उस टेलिग्राम में बाबा साहब के लिए लिखा कि बाबा साहब हमारा बेटा गंदादर बहुत बिमार है उसके दवाई के लिए कुछ पैसे भेज दीजिए बाबा साहब ने क्या reply भेजा आप लोगों को पता है बाबा साहब ने reply में लिखा कि रामू अगर हमारा बच्चा अगर बच नहीं सकता है तो हमें उसे जाने देना चाहिए एक बाब अपने बेटे के लिए कह रहा है कि अगर वो नहीं बच सकता तो हमें उसे जाने देना चाहिए बाबा साब और आगे लिखते हैं कि रामू मैं भी यहाँ पर एक ब्रेड का तुकड़ा खाकर गुजारा कर रहा हूं ऐसे हाला तो मैं मेरे पास आपको भे माता रमाई को पता चली कि बाबा साब अमबेटकर जी के पास खाने के लिए तक वहाँ पर पैसे नहीं है गंगादर तो जा चुका था लेकिन जब माता रमाई को ये बात पता चली कि बाबा साब एक ब्रेड का तुकड़ा खाकर वहाँ पर गुजारा कर रहा है तब माता रमाई ये मुंबई में गोबर इखटा करके उसके उपले बनाकर सुरज उगने से पहले वह उपले बाजार में बेच कर आया करती थी और जो पैसे माता रमाई ने इखटा किये वह सारे पैसे इखटा करके उन्होंने बाबा साहब को लंडन में भेजे ये भारत के ही नहीं विश्व की पहली महिला ऐसी होगी जिनोंने भारत से परदेश में अपने पती के लिए पैसे भेज़ोंगे वरना आज भी 2020 में भी अगर पती एक या दस तारिक तक पैसे नहीं देता तो उसकी पत्री उसके पीछे हाथ धोकर लग जाएगी लेकिन माता रमाई पहली ऐसी पत्री होगी पहली ऐसी स्त्री होगी जिनोंने अपने पती के लिए परदेश में पैसे भेज़े ये अनकही बाते किसी किताबों में या किसी मुवीज में आपको नहीं मिलेगी ये अंटोल अंबेड कर में आपको मिलेगी जे भीम, जे भारत, जे बुद्दा